नमस्कार दोस्तों NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। जैसा कि दोस्तों, अभी जो कन्फ्यूज़न चल रहा है कि सर 82 नंबर वाले पास होंगे या नहीं होंगे तो मेरे लगभग अभी मैंने तीन वीडियो बना दिए हैं, फिर भी कमेंट आ रहे हैं कि सर प्लीज़ इसका आंसर बताएँ, कमेंट आ रहे हैं काफ़ी। तो एक तो मैं बात बता देना चाहता हूँ कि जो भी हाईकोर्ट के द्वारा नोटिस दिया गया है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड को तो उस पर जल्द फैसला आ जाएगा, ठीक है। बेरोजगार संघ के जो अध्यक्ष है उपेन यादव, तो उपेन यादव जी के द्वारा कहा गया है कि भाई लगभग पाँच या दस दिनों के अंदर फैसला आ सकता है, क्योंकि अगली जो एग्ज़ाम डेट है ना उसको लेकर कोई बाधित ना हो। यानी अब लेवल टू वाले लगभग जो अभ्यर्थी है चार सालों से इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। तो लेवल टू वाले बंदे चार सालों से इंतज़ार कर कर रहे हैं, तो भाई मतलब भर्ती के अंदर कोई भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि जैसे कि भर्ती आगे या पीछे हो, ठीक है। तो उस वजह से जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है, जो माध्यमिक कर्मचारी आयोग है, तो वो जल्द ही इस पर फैसला लेगा और आपका रिजल्ट भी दोबारा जारी हो जाएगा, ठीक है। और जल्द ही आपके सर्टिफिकेट भी जारी हो जाएंगे, ठीक है। ये किनका कहना है? उपेन यादव जी का, ठीक है। उपेन यादव जो कि बेरोजगार संघ के अध्यक्ष है। तो ये थी, और बाकी जो भी आपके कमेंट है सभी के आंसर दिए जाएंगे और आप बने रहे। चलेगा, बात कर लेते हैं। कुछ कमेंट आए थे कि सर इसका प्लीज़ आंसर दे, तो बिल्कुल वो भी हम बात कर लेते हैं कि भाई क्या कमेंट है। चलेगा, बात कर लेते हैं। और बाकी मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि भाई 82 नंबर जिसके आ रहे हैं, S C S T O B C, जिसके 81.75 से ज़्यादा नंबर आ रहे हैं, वो उसके लिए एलिजिबल होंगे, यानी पास हो जाएंगे, यानी रीट का उनको सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। और वो रीट मेंस के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और कुछ कमेंट थे कि सर जनरल वालों के लिए कितने नंबर चाहिए, तो वही है भाई, जितने साठ परसेंट का क्या रखा है, साठ परसेंट कितना होता है जनरल वालों के लिए, नब्बे नंबर है। अगर ई डब्ल्यू एस के अंदर है तब तो आपके चौपन पॉइंट पाँच जीरो यानी आपके ये परसेंटेज चाहिए, यानी eighty one point seven five number से ज़्यादा होने चाहिए, ठीक है। तो वो चीज़ है, बाकी सेम प्रोसेस है। चलेगा, और बात कर लेते हैं कमेंट के बारे में। चलेगा, बात कर लेते हैं। देखिएगा, पहला कमेंट है संजय साहू जी का कि उधर स्टेट ई हम भी पास है क्या? तो आपकी किस के अंदर हो आप, उधर स्टेट ई नंबर आपके आए हैं, आपका वर्ग कौन सा, O B C, S C, S T. अगर आप जनरल में हो तो आप क्वालिफाई नहीं है, अगर आप O B C, S C, S T, E W S में हो तो आप क्वालिफाई है, ठीक है। आगे बात करते हैं संदीप सोनी, यानी बयासी नंबर है 2021 में एलिजिबल है क्या? तो 2021 में एलिजिबल है क्या? तो एग्ज़ाम 2021 में थोड़ी हुए हैं, रीट वाले एग्ज़ाम 2022 में हुए हैं, तो ये भी आप ध्यान रखें, ठीक है। चलेगा, और ये नियम अभी से लागू हुआ है, ना कि पहले, ठीक है? चलेगा तो बात करते हैं, मैं जनरल कैटेगरी से हूँ, अट्ठासी मार्क आए हैं तो क्या मैं एलिजिबल हो सकती हूँ क्या, प्लीज़ बताएँ। तो देखो जनरल के लिए नब्बे नंबर कर रखे हैं कि भाई साठ परसेंट होना चाहिए, तो बिल्कुल आप एलिजिबल नहीं है, ठीक है। चलेगा आगे बात करते हैं, आपके विचार से 82 वालों का क्या होगा? कुछ नहीं होगा, उनके प्रमाण पत्र जारी होंगे, उनका दोबारा रिजल्ट जारी होगा, ठीक है, तो उनके सर्टिफिकेट जारी होंगे, वो भी आवेदन कर पाएंगे, तो इसका फैसला भी आपके कुछ दिनों के अंदर आ जाएगा, ठीक है। चलेगा आगे बात करते हैं, हाँ सर्टिफिकेट कितने टाइम तक मिलेगा जिनके बयासी नंबर है? तो बिल्कुल आपके पाँच या दस दिनों के अंदर अंदर इसका प्रोसेस, ये इस पर जो भी निर्णय होगा वो सरकार के द्वारा, कर्मचारी आयोग के द्वारा जल्द ही आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। बाकी और अपडेट के लिए आप बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ऐसा कोई आदेश आता है तो मैं बिल्कुल वीडियो बनाऊंगा, तो बिल्कुल आप जुड़े रहे और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, जैसे कि आपको आगे जो भी जानकारी हो पता लग सके। चलेगा सर, मेरे 84 है और ओबीसी से हूँ तो बिल्कुल आप क्वालिफाई है, ठीक है, पर ये परंतु मेरा फॉर्म गलती से जनरल भर दिया गया तो अब तो कुछ नहीं हो सकता है। इसीलिए बार बार कहते हैं कि भाई फार्म देख के भरो, आप चार बार चेक करके भरो, क्योंकि आपने सीधी कास्ट ही वहाँ पर गलत भर दी तो फिर मेरिट ही उसी के अनुसार बनती है, तो अब कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। तो वो बीच में फिर फार्म भरने के पाँच या दस दिन बाद एडिट का ऑप्शन भी आया था, फिर आपने अप्लाई नहीं किया तो उस वजह से अब आपके कुछ नहीं हो सकता, इसलिए फार्म ध्यानपूर्वक भरे। और रीट मेंस का फार्म भी बहुत ध्यानपूर्वक भरना है, क्योंकि इस बार ज़िले आपको भाई ज़िले भी आपको भरने हैं कि भाई आपकी पहली वरीयता किसको देंगे, किस ज़िले को देंगे, तो वो भी इस बार भरा जाएगा, ठीक है। तो वो विज्ञप्ति भी हम बताएंगे कि भाई इस प्रकार आपको ज़िले भी भरना है, ठीक है। चलेगा बात करते हैं। सर जी कॉलेज लेक्चर के लिए नेट परीक्षा पास करना मापदंड है, रीट के लिए पात्र का मापदंड गलत है, छात्र के साथ अन्याय हो रहा है, इसका भी कुछ नहीं कह सकते। आगे से चलेगा। सर मेरा भी तो हो जाएगा आपके, ये नॉर्मलाइजेशन प्लस होने के बाद के नंबर है, हो गई है क्या? जैसे मेरे एटी वन है और eighty two point four five तो हो गया ना? हाँ बिल्कुल हो गया आपके, ठीक है। चलो इक्यासी से कम कर दे तो देखो भाई आपके इसमें नहीं होगा, ठीक है, तो कम कर दे तो उसका अब कुछ नहीं होने वाला है। सबके लिए वजह से नंबर आया है तो बिल्कुल सभी का होगा। दीपिका दीपिका जी को बोल रहे हैं कि सर मेरे भी यहाँ पर डीएलएड बीएड कंप्लीट हुए नहीं हुई है तो मैं फार्म अप्लाई कर सकती। देखो आप अपीयरिंग के अंदर फार्म लगा सकती हैं, ठीक है, केवल फार्म लगा सकती हैं एग्ज़ाम के लिए। अगर आपका रीट क्वालिफाई हुआ है अभी तो आप फार्म लगा सकती हैं रीट मेंस के एग्ज़ाम के लिए। बाकी ज्वाइनिंग का प्रोसेस आपके नहीं होगा क्योंकि आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है, अपीयरिंग के अंदर लगा रहे हो, ठीक है। चलेगा, बाकी बात करते हैं। सर मेरा लेवल टू में एट्टी वन पॉइंट फाइव बिल्कुल आपका नहीं होगा, ठीक है, शकुंत शकुंतला जी आपका नहीं होगा। चलिएगा बात कर लेते हैं आगे। तो इक्यासी पॉइंट सात जीरो है, शिफ्ट टू है तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि इक्यासी पॉइंट सेवन फाइव यानी चौपन पॉइंट पाँच जीरो चाहिए, ठीक है। चलेगा।
आपका भी नहीं होगा विशु जी, और चलेगा बिल्कुल ओबीसी से नहीं होगा। ओबीसी के लिए नंबर चाहिए आपके 81.75, यानी कह रखा है कि भाई चौपन पॉइंट पाँच जीरो परसेंटेज बढ़ना चाहिए, तो निकाल लो आप, ठीक है, चलेगा। तो ये तो आज तो लगभग मैंने सारे क्वेश्चनों के आंसर भी दे दिए हैं, और अब देखिएगा 10 या 15 दिनों के अंदर अंदर निर्णय आ जाएगा और बिल्कुल आप पात्र होंगे, आपको सर्टिफिकेट भी मिलेगा, आप एग्ज़ाम का फार्म भी भर पाओगे, ठीक है। तो इसको लेकर कोई भी आप माइंड में असमंजस की स्थिति ना रखें, अभी जो आप तैयारी कर रहे हैं उस पर डटे रहे, ठीक है, फालतू इधर उधर ना भटके। बिल्कुल आपको सूचना लेनी है तो बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, अगर ऐसी कोई सूचना आती है तो आपको आपके तक पहुंचा दी जाएगी, ठीक है। चलेगा, बिल्कुल आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जैसे कि आप भी अपडेट के साथ बने रहे। और, और भी अगर राजस्थान जीके के करंट जीके वगैरह है, मतलब राजस्थान जीके है, तो बिल्कुल काफ़ी कुछ डाल रखा है चैनल पर, आप देख सकते हैं, फिर आपको अच्छा लगे जैसा आप कर सकते हैं, ठीक है। चलेगा, धन्यवाद।